जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीएसएफ ट्रेड्समैन भर्ती की कंप्लीट डिटेल्स के बारे में। और आप सभी को बता दें, इसका फुल notification इसके Officially website पर आ चुका है। आप सभी यहां से इस notification को डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप सभी देखेंगे, ये रहा इसका फुल Officially notification और इस notification में इस भर्ती की कंप्लीट जानकारी दिया गया है। तो दोस्तों ए टू जेड जानकारी आज की इस वीडियो में आपको मिलने वाला है इस भर्ती से रिलेटेड, तो वीडियो में आप सभी बने रहिए। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं जो आपका ये वैकेंसी है कांस्टेबल और ट्रेड्समैन पोस्ट के लिए जारी किया गया है, जिसमें मेल एंड फीमेल दोनों इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें वैकेंसी की बात करें तो 2788 पोस्ट पर आपका इसमें टोटल वैकेंसी है, जिसमें 2651 पोस्ट आपका मेल के लिए और फीमेल के लिए एक सौ सैंतीस पोस्ट आपका रहने वाला है। ऑनलाइन मोड से इसका फॉर्म आपको अप्लाई करना होगा। बीएसएफ के Officially साइट पर आकर यहाँ पे अप्लाई here पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद यहाँ पर आप सभी आकर इसका फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे इस भर्ती के अंतर्गत जो पे स्केल है आपका इक्कीस हजार सात सौ से आपका ट्रेनिंग पीरियड में शुरू होगा, उसके बाद उनहत्तर हजार सौ रुपया तक आपका इसमें पे स्केल मिलने वाला है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप सभी देखेंगे इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी इस notification में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप सभी देख सकते हैं इसमें एग्जामिनेशन जो आपका फी है वह सौ रुपया है और ये है general EWS and OBC category के लिए सौ रुपया, और जो वोमेन कैंडिडेट है या एससी एसटी कैंडिडेट है या एक्स सर्विसमैन है उनके लिए यहाँ पे एक भी रुपया नहीं लगने वाला है। केवल ओबीसी, जनरल और ईडब्ल्यूएस के लिए सौ रुपया यहाँ पे लगेगा, जिसे आप सभी नेट बैंकिंग, क्रेडिट या डेबिट किसी भी तरह से जो है पेमेंट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो जानकारी है, अगर आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में दोस्तों आपका फिजिकल कहाँ पे होगा, रिटन कहाँ पर होगा, ये सेंटर आपको जानना काफी ज्यादा आवश्यक है। और यहाँ पे देखेंगे स्टेट और यहाँ पे जो आप सभी देखेंगे नेम ऑफ रिक्रूटिंग एजेंसी या सेंटर विथ एड्रेस, यानी कि जहां पर आपका सेंटर रहने वाला है उसका एड्रेस यहाँ पे दिया गया है और अलग-अलग स्टेट का सेंटर अलग-अलग जगह पर आपका रहने वाला है। जैसे कि यहाँ पर देखेंगे जम्मू कश्मीर एंड लद्दाख का जो सेंटर है ये आप सभी देख सकते हैं यहाँ पे रहने वाला है, इसका एड्रेस यहाँ पे दिया गया है। इसके अलावा पंजाब, हिमाचल प्रदेश और चंडीगढ़ का सेंटर आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, जालंधर कैंट पंजाब में ही रहेगा, हेडक्वार्टर बीएसएफ पंजाब जालंधर कैंट में। इसके बाद आप सभी देखेंगे गुजरात, महाराष्ट्र, दमन दीव और दादर एंड नागर हवेली गोवा, इन सभी का जो सेंटर है, अगर आप सभी इन सभी स्टेट से हैं तो आपका जो एग्जामिनेशन सेंटर है वह रहने वाला है बीएसएफ गुजरात और इसका एड्रेस यहाँ पर देख सकते हैं बीएसएफ कैंपस Chiloda road, Gandhinagar, Gujarat. तो ये जो है इसका एड्रेस है, आप सभी यहाँ पे एड्रेस पढ़ सकते हैं। राजस्थान हरियाणा के यहाँ पे राजस्थान में ही सेंटर रहेगा। बिहार एंड सिक्किम से अगर आप बिलोंग करते हैं तो नॉर्थ बंगाल में आपका जो है सेंटर इसका रहने वाला है। सिलीगुड़ी में आप सभी देख सकते हैं, डिस्ट्रिक्ट दार्जिलिंग, यहाँ पे एड्रेस दिया गया है, इसी एड्रेस पर आपको जाना होगा। इसके अलावा वेस्ट बंगाल एंड अंडमान निकोबार आइसलैंड जो है उसका सेंटर आप सभी यहाँ पर देखेंगे। मणिपुर, मिजोरम, नागालैंड का सेंटर यहाँ पे रहेगा। इसके अलावा सभी जो है यहाँ पे स्टेट का दिया गया है सेंटर, आप सभी यहाँ पे पढ़ सकते हैं। यूपी, दिल्ली से अगर आप बिलोंग करते हैं तो आपका सेंटर यहाँ पे रहने वाला है हरियाणा के अंतर्गत, आप सभी देख सकते हैं। एमपी से है तो आपका सेंटर इंदौर में ही रहेगा। तो यहाँ पे सेंटर की डिटेल्स दिया गया है, आप सभी इसे पढ़ सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया एंड कंडीशन की बात करें तो दोस्तों एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपका मैट्रिकुलेशन यानी कि टेंथ पास होना चाहिए। अगर आप किसी भी बोर्ड से टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही साथ two year work experience in respective trade या one year certificate course from industrial training institute या two years diploma from industrial training institute. यहाँ पे ये आप सभी को बता दें कि जितने भी इसमें ट्रेड्समैन रिलेटेड पोस्ट है उन सभी पोस्ट के लिए आपके पास टू ईयर का वर्क एक्सपीरियंस होना चाहिए। और दोस्तों इसका सर्टिफिकेट आपको जो है अपलोड करना होगा फॉर्म अप्लाई करते समय। यहाँ पे आप सभी देखेंगे वर्क एक्सपीरियंस के अंतर्गत आपको इसका सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा टू ईयर वर्क एक्सपीरियंस का। तो ये आपको ध्यान में रखना है। अगर आप आईटीआई किए हैं, अगर आपका वन ईयर का ट्रेड था या टू ईयर का, तो भी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन सभी पोस्ट पर नहीं, आईटीआई रिलेटेड जो पोस्ट है जैसे कि कारपेंटर, पेंटर, इन सभी पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट है तो आप सभी ट्रेड्समैन के अंतर्गत सभी पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट जो है जरूरी है, आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे एज लिमिट की बात करें तो 18 से 23 वर्ष के बीच इसमें एज लिमिट रहेगा और एक आठ दो हज़ार इक्कीस के अकॉर्डिंग आपका एज काउंट होगा, यानी कि 18 वर्ष जो है आपका 1 अगस्त 2021 तक होना चाहिए और मैक्सिमम 23 वर्ष से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। लेकिन अगर आप S C S T O B C से हैं तो यहाँ पर देखेंगे एस सी एस टी को 5 वर्ष का छूट और ओबीसी को 3 वर्ष का छूट यहाँ पे एज में दिया गया है। इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे नीचे के तरफ इसकी फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट के बारे में बताया गया है। जैसे कि आप सभी देखेंगे कि ऑल अदर स्टेट एंड यहाँ पे केंद्र शासित जो प्रदेश है एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर और चेस्ट 78 से तिरासी सेंटीमीटर। अगर आप एसटी कैंडिडेट से हैं ऑल इंडिया से तो आपका एक सौ बासठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। अगर आप सभी इन सभी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जैसे कि Garhwal, Kumaon, Dogra, Maratha and candidate belonging to the state of Sikkim, Nagaland, Arunachal Pradesh, Manipur, Tripura, Mizoram, Meghalaya, Assam, Himachal Pradesh, Kashmir, Leh and Ladakh region से, तो आपका एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर हाइट लगेगा। और बाकी जितने भी स्टेट है बिहार, वेस्ट बंगाल, एमपी, झारखंड, बाकी जितने भी स्टेट है इन सभी स्टेट को छोड़कर बाकी जितने भी स्टेट है उन सभी में एक सौ सड़सठ पॉइंट फाइव सेंटीमीटर।
वेट आपका जो है हाइट के अकॉर्डिंग जो है काउंट किया जाएगा। इसके बाद यहाँ पे फीमेल की बात करें तो फीमेल में आपका all other state and union territory जो है यानी कि केंद्र शासित प्रदेश, यहाँ पे एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर, 155 सेंटीमीटर इन सभी स्टेट के लिए और एसटी के लिए 150 सेंटीमीटर और हाइट आपका जो है आपके वेट जो है आपके हाइट के अकॉर्डिंग यहाँ पे मापा जाएगा। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों बात करते हैं, सबसे पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप सभी किसी भी डिफेंस कैटेगरी के एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप सभी बाईजूस एग्जाम प्रेप ऐप के द्वारा कर सकते हैं। यहाँ पे आप सभी को बता दें बाईजूस एग्जाम प्रेप ऐप के द्वारा मिशन CDS 1 2022 की न्यू बैच आपका 6 जनवरी से शुरू किया गया है, तो इस बैच को आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं अगर आप सभी CDS 1 2022 की तैयारी कर रहे हैं तो। इसके अलावा एफ कैट की भी न्यू बैच आपका 8 जनवरी से शुरू किया गया है। इसके अलावा आप सभी को बता दें CAPF 2022 की न्यू बैच आपका 11 जनवरी से शुरू किया गया है। इसके अलावा यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि बाईजूस एग्जाम प्रेप ऐप के द्वारा CAPF के अंतर्गत 3000 प्लस स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। बाईजूस एग्जाम प्रेप ऐप के द्वारा ही ये ये लोग ये स्टूडेंट तैयारी किए थे। इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे एफ कैट के अंतर्गत भी काफ़ी सारे स्टूडेंट का सिलेक्शन हुआ है। तो आप सभी इस बैच को परचेज कर सकते हैं। यहाँ पे न्यू टेन आप सभी कूपन कोड यूज करना, टेन परसेंट को आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। और बाईजूस एग्जाम प्रेप ऐप के द्वारा आप सभी इसके अलावा अन्य एग्जाम की भी तैयारी कर सकते हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप सभी जाकर ज्वाइन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे दोस्तों बात करें मेडिकल टेस्ट के बारे में, तो मेडिकल टेस्ट के बारे में भी यहाँ पे काफ़ी सारे जानकारी दिया गया है। इसके अलावा आप सभी देखेंगे जो आपका मेथड ऑफ सिलेक्शन जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आप में से काफ़ी स्टूडेंट का कमेंट भी आ रहा था कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस कैसे होगा। तो फर्स्ट फेज ऑफ एग्जामिनेशन में आप सभी देखेंगे बताया गया है पीएसटी एंड पीईटी होगा, यानी कि physical efficiency test and physical standard test. तो सबसे पहले तो आपका पीईटी होगा, फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट यहाँ पे देखेंगे, जिसमें पाँच किलोमीटर का रेस होगा 24 मिनट में और फीमेल के लिए 1.6 किलोमीटर का साढ़े आठ मिनट में। तो इसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताए थे। इसके बाद यहाँ पे आप सभी को बता दें नेक्स्ट जो आपका प्रोसेस होगा, जैसे ही आपका पीईटी कंप्लीट होगा यानी कि फिजिकल इफिशियंसी टेस्ट टेस्ट इसे अगर आप सभी क्लियर करते हैं उसके बाद आपको जो है सेकेंड यहाँ पे देखेंगे ट्रेड टेस्ट के अंतर्गत आपको भेज दिया जाएगा। ट्रेड टेस्ट में आप जिस भी पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई किए हैं, जैसे कि मान लीजिए अगर आप कुक पोस्ट के लिए फॉर्म अप्लाई किए हैं तो cooking of chapati and rice, cooking of vegetable, dal, sambar, idli, तो ये सभी जो है, इसके अलावा कुकिंग ऑफ मीट, फिश, ये तो ये सभी जो है आपको इंडियन कुकिंग के बारे में नॉलेज होना चाहिए। इंडियन कुकिंग के अंतर्गत जितने भी व्यंजन बनते हैं उन सभी का नॉलेज आपके पास होना चाहिए। और ये सभी चपाती, राइस, ये सभी कैसे बनाते हैं इसके बारे में तो आपको पता ही होगा। तो ट्रेड टेस्ट आप सभी यहाँ पर जब देने जाएंगे तो इसी से रिलेटेड आपसे सवाल पूछा जाएगा। टेलर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं तो यहाँ पे कटिंग ऑफ क्लॉथ ये सभी के बारे में जानकारी पूछा जाएगा। वाटर कैरियर के लिए आप सभी यहाँ पर देख, वाटर कैरियर कुक का ही सहायक होता है। तो वाटर कैरियर अगर वाटर कैरियर के लिए अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो आपको कुक रिलेटेड ही जो ट्रेड टेस्ट में प्रश्न पूछा जाएगा वही सेम प्रश्न इसमें भी आपको देखने को मिलेगा लगभग। वाशरमैन के बारे में आप सभी को पता है, बार्बर स्वीपर का क्या काम है इसके बारे में तो ऑलरेडी आपको पता है। बार्बर का जो नाई का काम होता है, handling of tools, hair cutting, ये सभी तो आपको पता होगा। कारपेंटर, पेंटर, इलेक्ट्रीशियन का क्या काम है, ड्राफ्ट्समैन का क्या काम है, वेटर का क्या काम है, माली का क्या काम है, तो ये सभी से रिलेटेड जिस भी पोस्ट पर आप फॉर्म अप्लाई करते हैं उस पोस्ट से रिलेटेड आपको ट्रेड टेस्ट के अंतर्गत प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये आपको ध्यान में रखना है, जिस भी पोस्ट पर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं उसके बारे में आपको थोड़ा नॉलेज होना चाहिए। इसके बाद सेकेंड फेज के अंतर्गत रिटेन एग्जाम होगा 100 मार्क्स का, और 100 मार्क्स का जो आपका रिटेन एग्जाम होगा इसमें आप सभी यहाँ पर देखेंगे 35% तो आपका मिनिमम मार्क्स होना चाहिए क्वालिफाई के लिए, और अगर आप S C S T O B C से हैं तो 33% मिनिमम आपका मार्क्स होना चाहिए क्वालिफाई करने के लिए। दोस्तों इसका मतलब ये नहीं है कि आप क्वालिफाई कर जाएंगे, लेकिन यहाँ पे इससे कम रहेगा तो आप क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे Syllabus में 100 क्वेश्चंस 100 मार्क्स का और आपका 2 घंटा इसमें समय दिया जाएगा। ये रहा आपका Syllabus. तो इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, आप सभी यहाँ पर तब तक देख सकते हैं। ये Syllabus आपका रहने वाला है। इसके बाद थर्ड फेज में आपका मेडिकल एग्जाम होगा और मेडिकल एग्जाम में इसके ऊपर भी मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा। और इसके अलावा आप सभी यहाँ पर देखेंगे आपका जो है और काफ़ी सारे फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगा। मेडिकल एग्जाम के बाद आपका डीवी भी होगा, document verification, then final merit list. How to apply, तो दोस्तों इसका फॉर्म आपका 16/1/2022 से अप्लाई शुरू हो चुका है। लास्ट डेट इसका 1 मार्च 2022 तक है। ऑनलाइन मोड से आपको फॉर्म अप्लाई करना है। यहाँ पे आप सभी देखेंगे ये जो है 1 मार्च 2022 तक इसका लास्ट डेट रहेगा। तो जल्द से जल्द आप सभी इसका फॉर्म अप्लाई कर दे। 1 मार्च 2022 तक लास्ट डेट है। हालांकि यहाँ पे 45 दिन का समय आपके पास अभी है, यानी कि समय ज़्यादा दिया गया है। तो ये रहा इसका फुल notification, जितने भी इंपॉर्टेंट जानकारी था वो मैंने इस वीडियो में आप सभी को बता दिए हैं। अब यहाँ पे बात करते हैं कि एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट के बारे में। तो देखिए एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट आपको बनवाना पड़ेगा और जिस भी ट्रेड के लिए आप अप्लाई करते हैं उस ट्रेड से रिलेटेड कोई बड़े जो दुकान है या शॉप है जो कि गवर्नमेंट द्वारा रजिस्टर है तो उनके पास आप जाए और अगर उनके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है उनके दुकान का तो आप सभी जो है वहाँ पे सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। इसके ऊपर मैं बहुत जल्द एक न्यू वीडियो बनाने वाला हूं। अगर आप सभी कमेंट सेक्शन में बताते हैं तो मैं एक न्यू वीडियो नई वीडियो नई वीडियो जो है आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।